हेलो गाइस यार, तो क्या हाल है, welcome back to the channel. और आज मैं बताने वाला हूँ कि बीटा रजिस्ट्रेशन जो आ रखा है शेडो फाइट 4 का भाई, उसमें आप Register कैसे कर सकते हो, कैसे नहीं, क्या प्रोसेस है, किस किस को Beta Version मिलेगा, किसको नहीं मिलेगा, अगर कोई गलती हो गई तो नहीं भी मिल सकता है। तो उस वीडियो को पूरा एंड तक सही से देखना, हर एक स्टेप सही से समझना। तो यार चलो ठीक है, फिर आगे बढ़ते हैं अपनी वीडियो में। पहले समझ लेते हैं हम कि Beta Version होता क्या है। तो गाइस जैसे कि आप देख रहे हो यहाँ पे Beta Version में आपको हर एक कैरेक्टर अनलॉक मिलेगा, उनके टैलेंट्स, उनके स्टैंड्स, उनके वेपन्स वगैरह, उनके स्किन वगैरह, सब कुछ आपको फ्री मिलेगा। यहाँ तक कि आपको उसमें जेम्स भी अनलिमिटेड अनलिमिटेड मिलेंगे और आपको गोल्ड भी जो है वो अनलिमिटेड मिलेगा। Beta Version क्या होता है ना, एक्चुअली जैसे कोई भी अगर अपडेट आता है, पहले जो ग्लोबल वर्जन में है उसमें नहीं आएगा, पहले Beta Version में आएगा, ताकि आप लोग चेक वगैरह कर लो, जिसको जो भी बीटा टेस्टर हैं वो लोग उसमें अपडेट वगैरह चेक कर लें, उसको खेले वगैरह कि स्टेबल है कि नहीं है, उसके बाद फिर ग्लोबल वर्जन में आए। वैसे ज़्यादातर ये यूट्यूबर जो हैं, मतलब आपको जो बताते रहते हैं, वो उनके पास होता है Beta Version पहले से, तभी वो आपको सारी इन्फॉर्मेशन देते रहते हैं पहले कि क्या क्या आने वाला है, क्या नहीं आने वाला है। तो ये होता है Beta Version. तो अब समझ लेते हैं कि Beta Version के लिए आप लोग Register कैसे कर सकते हो। तो देखो, Beta Version रजिस्ट्रेशन के लिए ना शेडो फाइट वालों ने बहुत सारी लिंक्स दे रखी है उनके ट्विटर पे, उनके डिस्कॉर्ड सर्वर पे, या फिर उनके रेडिट या फिर फेसबुक पर, फेसबुक उसमें आपको लिंक्स मिल जाएंगी बहुत सारी। तो आपको बस कुछ नहीं करना, आपको यहाँ पे क्लिक करना है, या फिर मैं डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे दूंगा, आप वहाँ से जाके क्लिक करना और आपको फॉर्म ओपन हो जाएगा, वो जहाँ से भी आप रजिस्ट्रेशन करोगे। तो अब मैं बता देता हूँ कि उसको फिल कैसे करना है। तो जैसे ही आप लिंक पे क्लिक करोगे आपके सामने कुछ ऐसा फॉर्म दिखेगा जिसमें आपको पहले चूज़ करना है कि कंट्री क्या है आपकी। आप जैसे चूज़ कर लेना इंडिया और रशिया के लिए है। आप इंडिया जैसे चूज़ करोगे उसके बाद आपको दिखेगा प्लेटफॉर्म कौन सा आपका, एंड्रॉयड या आईओएस। मेरा एंड्रॉयड है तो मैं एंड्रॉयड करके क्लिक कर दूंगा आके। उसके बाद आपको यहाँ पे जीमेल डालना है। और हाँ गाइस, यहाँ पे आपको वही जीमेल डालनी है जो आपकी पहले से उसमें है नहीं, मतलब जो पहले आपने अगर आपने पहले Beta Version के लिए अप्लाई कर रखा है तो वो जीमेल आपको फिर से नहीं डालनी, आपको एक दूसरी जीमेल डालनी है इसमें, ठीक है। तो गाइस जैसे आप जीमेल डाल के नीचे आओगे उसमें आपको पांच ऑप्शन दिखेंगे, जिसमें से थ्री बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे कि आप देख सकते हो जो थर्ड वाला ऑप्शन उसमें लिखा है I understand that changing as well as resetting the device result in loss of beta test access. अगर आपने अपना फ़ोन डिवाइस रीसेट वीसेट करा तो भी आपका डाटा वगैरह जा सकता है। उसके बाद और लिखा है understand that and accept that beta will not work if I am too far from Delhi. अगर आप इंडिया में हो और आप दिल्ली यानी कि कैपिटल से बहुत ज़्यादा दूर हो, दिल्ली से बहुत ज़्यादा दूर सिटी में हो, तो पॉसिबल है कि आपका Beta Version नहीं चले। आप Register तो हो जाओगे सक्सेसफुली, बट आपका वो चलेगा नहीं, काम नहीं करेगा। और लास्ट जो है I understand that any time we can revoke your beta test access due to inactivity. अगर आपने Beta Version ले लिया, आपको मिल भी गया, उसमें आप एक्टिव नहीं हो ना, वो एप्लीकेशन खोल रहे हो ना उसको चला रहे हो ना, उसमें एक्टिव ही नहीं हो, तो वो वापस ले सकते हैं आपसे, फिर आप वो वापस से यूज़ नहीं कर सकते। तो तीन ये चीज़ें हैं, ये आप समझ के रख लो, ये आपको नहीं करनी है या फिर ये नहीं होना चाहिए। तो जैसे ही आप इन सब पे क्लिक करने के बाद नीचे आपको एक ऑप्शन दिखेगा सबमिट का, ठीक है।
जैसे ही इस पर आप सबमिट करोगे, सबमिट करने का क्लिक करोगे, डन, आपका एप्लीकेशन हो चुका है पूरा। अब इसमें कोई दिक्कत नहीं है, आपका पूरा हो चुका है रजिस्ट्रेशन। उसके बाद जैसे ही आप Register कर लोगे उसके I think so I think so three to four days बाद आपको जीमेल आ जाएगा। इतना ज़्यादा नहीं लेंगे, तीन से चार दिन ले सकते हैं, इससे ज़्यादा आई थिंक सो एक हफ़्ता ले सकते हैं, वो डिपेंड करता है आप देखो किसको दें, बट हाँ एक हफ़्ता मिनिमम मान लेते हैं। उसके बाद कुछ ऐसा आपको जीमेल दिखेगा कि इनवाइट आ रखा है उनकी तरफ से, तो वैसे ही आप इनवाइट पे जाके क्लिक करोगे, वहाँ पे लिंक आएगा आपको और प्ले स्टोर पे आपको दिख जाएगा बीटा टेस्टर। यहाँ से आप डाउनलोड करके और उसको जो है सीधा प्ले कर सकते हो और कुछ भी नहीं, और कुछ नहीं करना आपको। ये सिंपल से स्टेप्स आपको फॉलो करने, कोई गलती नहीं करनी, जो मैंने बताया उसको देख लेना, एक बार फिर से देख लेना वीडियो अगर कहीं से स्टेप समझ नहीं आया, कोई गलती नहीं होनी चाहिए वरना फिर आपको यार मिल नहीं सकता है। तो सब चीज़ें ध्यान से डालो। तो अब आ जाते हैं, बहुत सारी Queries हैं इसमें, जैसे कि आप वीपीएन लगा के इसको यूज़ कर सकते हो कि नहीं कर सकते हो। देखो उसमें फिफ्टी फिफ्टी चांसेस हैं, मुझे नहीं लगता कि आप वीपीएन लगा के इसको यूज़ कर सकते हो या नहीं। और हाँ, अगर आप दिल्ली से दूर हो, जैसे कैपिटल से दूर हो, जैसे इसको बस रशिया और इंडिया में ही दे रखा है क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा यूज़र्स हैं शैडो फाइट 4 के, तो इंडिया और रशिया के बाहर और कोई बीटा टेस्टर के लिए अप्लाई नहीं कर सकता। वही मैंने बताया वीपीएन क्यों यूज़ करेंगे, क्योंकि कंट्री दूसरी है, तो फिफ्टी फिफ्टी चांसेस हैं, चल भी सकता है नहीं भी चल सकता है। और दूसरी बात ये रही, दिल्ली से अगर आप दूर हो तो भी चांसेस बहुत ज़्यादा हैं कि नहीं चलेगा आपका, क्योंकि उन्होंने साफ साफ क्लियर कर रखा है वो कि नहीं चल सकता है। बाकी आई थिंक सो इस वीडियो में सारी हमने Queries पूरी आ, मतलब सॉल्व कर दी, आपके आंसर मिल गए होंगे। अगर कोई और Queries है तो मुझे कमेंट कर देना, मैं बता दूंगा आपको। बाकी इस वीडियो में बस इतना ही। अगर किसी ने Register नहीं किया तो कर लो। हाँ बाकी हाँ इसमें कोई लिमिट नहीं है कि कितने कितना Beta Version मिलेगा, अनलिमिटेड है तो कोई दिक्कत नहीं है। आराम से फॉर्म भरो, आराम से फिल करो, गलती मत करो। तो बस यार फिर इस वीडियो में बस इतना ही। अगर पसंद है तो लाइक कर देना, चैनल पर सब्सक्राइब मार दो। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।